ଏ ସବୁକୁ ନେଇ ଆଲୋଚନା କରିବା। ମୋ ସହିତ ଷ୍ଟୁଡିଓରେ ଯେ ଗେଷ୍ଟ ଅଛନ୍ତି, ଆସନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ସହିତ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ କରିଦେବି, ତାପରେ ଆଗକୁ ଆଲୋଚନାକୁ ବଢ଼େଇବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଷ୍ଟୁଡିଓରେ ମୋ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି Jabar Singh Panwar, CEO Nandighosha TV। Jabar sir, आपका स्वागत है। Jabar सर, देख रहे हैं कि अपडेट क्या आ रहे, बिल्कुल इमेज धीरे धीरे क्लियर होगा, लेकिन पहले जानना चाहेंगे कि पांच राज्यों का चुनावी जो रिजल्ट आएगा उसको लेके हम एनालिसिस करेंगे, लेकिन आकलन क्या कहता है, जो एग्जिट पोल था वो एग्जैक्ट हो रहा है?
गायत्री, सबसे पहले तो thank you for having me in the studio. सबसे रिलीफ की बात हमारी इंडस्ट्री के लिए और जो पोलस्टर्स हैं, जो एग्जिट पोल, ओपिनियन पोल करते हैं, uh, बहुत दिनों बाद ऐसा देखने में आ रहा है कि वो लगभग एग्जिट पोल जो है एक्चुअल रिजल्ट में हमको ट्रांसफ़र होते हुए वो दिख रहे हैं, तब्दील होते हुए दिख रहे हैं।
हम्म
<clears throat> uh, इसके साथ साथ दो स्टेट्स अब लगभग क्लियर हैं गायत्री।
हम्म
BJP यूपी में BJP क्लियर है कि वो लगभग ढाई सौ के आसपास पहुंच जा रही है, और एक पंजाब में आपका तो स्वीप है।
हम्म
पंजाब में तो ये हाल है कि वो 90 टच कर चुके हैं अभी, 117 में से 90 सीटों पे वो आगे चल रहे हैं फ़िलहाल, और ये स्वीप है बहुत तकड़ी आपके फेवर में।
जी
आप देखेंगे नवजोत सिंह सिद्धू अमृतसर से वो पीछे चल रहे हैं, अमृतसर ईस्ट से।
हम्म हम्म
आप देखेंगे प्रकाश सिंह बादल स्टॉलवर्ट पंजाब पॉलिटिक्स के, शिरोमणि अकाली दल के, वो अपनी सीट पे पीछे चल रहे हैं।
जी
पहली बार होगा कि वो अपनी सीट हार रहे होंगे। अभी तो राउंड्स हैं, लगभग आठ नौ राउंड की अभी काउंटिंग हुई है, अभी बहुत सारे राउंड बाकी हैं, हो सकता है स्थिति आगे पीछे होगी, लेकिन प्रकाश सिंह बादल का पीछे होना अपनी सीट पे एक बहुत बड़ा संकेत है कि आपके फेवर में और आप कैंडिडेट वहाँ लीड कर रहा है। सुखबीर सिंह बादल उनके जो बेटे हैं, डेप्यूटी सीएम, पूर्व डेप्यूटी सीएम, वो भी पीछे चल रहे हैं अपनी सीट पे। सिटिंग सीएम चरणजीत सिंह चन्नी, वो दो दो सीटों से लड़ रहे थे, एक बारी तो खबर थी कि वो दोनों सीटों पे अपनी पीछे चल रहे थे।
हम्म हम्म
तो ये इंडिकेट करता है कि बहुत भारी आपके फेवर में वहाँ पर वोट हुआ है, लोगों ने वोट किया है। तो ये दो स्टेट तो बिल्कुल अब मुझे लगता है कि मोर और लेस आठ आठ दस राउंड की काउंटिंग के बाद इनकी स्थिति तो स्पष्ट है।
जी, एनालिसिस करेंगे कि अभी जो उत्तर प्रदेश का ट्रेंड है, फिर पंजाब का ट्रेंड है, लेकिन पहले पूछना चाहूँगी आपसे, ये रिएक्शन लेना चाहूँगी क्योंकि अखिलेश का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस था, आपने सुना होगा कि चुनाव की चोरी, ये क्या संकेत देते थे कि आगे उनका हार होगा, इसीलिए ये बात?
हम्म हम्म आप ठीक कह रही हैं गायत्री, जो उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस था, बहुत बॉडी एक्सपर्ट तो नहीं हूँ मैं, लेकिन आ, कहते हैं कि जो उनका हाव भाव था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो बता रहा था कि कहीं ना कहीं BJP समाजवादी पार्टी को ट्रेन एग्जिट पोल उसके एक दिन पहले आए थे और उन एग्जिट पोल में एक भी एग्जिट पोल ने सपा को बढ़त नहीं दी थी। सारे एग्जिट पोल नंबर्स में सब वेरी कर रहे थे, कोई 230 दे रहा था, कोई 25 225 दे रहा था, कोई 290 दे रहा था, लेकिन सब BJP के फेवर में दे रहे थे। तो कहीं ना कहीं वो उनका भी ग्राउंड फीडबैक होगा, उनका अपना एनालिसिस होगा, तो उनको कहीं लगा होगा कि जिस तरह के रिजल्ट्स की वो उम्मीद कर रहे थे वो कहीं ना कहीं वो उनके फेवर में नहीं हुआ।
लेकिन क्या फैक्टर काम किया उत्तर प्रदेश में? क्योंकि वो तो बोल रहे थे जोगी का ब्रांड, जोगी ब्रांड या नरेंद्र मोदी का ब्रांड, अमित शाह भी गए बार बार, ये सब फैक्टर काम किया या क्या किया? क्योंकि मायावती का देखिए वो तो साइलेंट हो गए, फिर आप कसरत किया, कांग्रेस भी, कांग्रेस के रैली में देखिए प्रियंका गांधी के रैली में तो बहुत सारे बहुत भीड़ दिखा देखा गया, फिर ये क्या फैक्टर काम किया?
देखिए, अभी तक जो फैक्टर समझ में आ रहे, पूरे पूरे इलेक्शन के दौरान एक जो कॉमन फैक्टर था यूपी में, पूरा सहारनपुर से लेकर और एटा तक और आगे तक, पूर्वी तक, पूरा बलिया तक, एक फैक्टर था, वो था सिक्योरिटी। आम आदमी को सिक्योरिटी ग्राउंड पे देखी, वो महसूस कर रहा था कि वो सुरक्षित है, रात को 12 बजे भी वो निकल सकता है घर से।
हम्म
महिलाओं के लिए एक बहुत ही रिलीफ की बात थी, वो अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रही थी। तो ये ये सुरक्षा तो एक कॉमन फैक्टर है पूरे के पूरे इलेक्शन में। इसके बाद इसके अलावा जो वहाँ पे डिलीवरी हुई है, बहुत जो प्रोग्राम्स थे, राशन का प्रोग्राम का लीजिए आप, क्योंकि लॉकडाउन का पीरियड रहा तो बहुत सारे लोग जो वर्कर्स थे यूपी में, जो बाहर राज्यों में काम करते थे, वो लौट कर गए, उनके पास काम नहीं था, तो ऐसे में उनको राहत दी गई, उनको राशन दिया गया, सेंटर से भी जा रहा था और स्टेट गवर्नमेंट अपने से भी दे रही थी, तो कहीं ना कहीं वोटर्स को वो भी पसंद आया है। इसके अलावा आपको उज्ज्वला की जो योजना थी, हालांकि सब लोग कह रहे थे कि सिलेंडर तो पहुंच गया लेकिन उसको भरवाने के लिए अब हज़ार रुपये कौन देगा, तो वो वो भी एक फैक्टर था। लेकिन घर मिले हैं बहुत हद तक। जो मुसलमान कहते हैं कि BJP उनके अगेंस्ट काम करती है, लेकिन धरातल पे देखा गया कि बहुत जो घर मिले थे, आवास योजनाएं मिली थी पीएम के प्रोजेक्ट के तहत, वो बहुत मुस्लिम फैमिलीज़ को भी मिली थी। तो लोगों ने ग्राउंड पे देखा कि गवर्नमेंट ने बिना भेदभाव के डिलीवर किया है। और एक और यूपी में कहा जाता है कि जो कास्ट फैक्टर है वो बहुत जटिल होता है, लोग बाग अपनी कास्ट के इर्द गिर्द जो है समीकरण कटाते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज।
सर, जाट, मुस्लिम और दलित, ये फैक्टर काम करता है वहाँ पे।
हाँ हाँ, हर कास्ट का फैक्टर काम करता है, लेकिन इसमें देखेंगे कि हम लोग कह सतही तौर पे कह देते हैं कि भाई सपा तो जो है एक मुस्लिम मुस्लिम जो हैं और यादव वोट करते हैं, लेकिन BJP ने पिछले तीन चार इलेक्शन में ऐसा अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी बनाई है कि यादव वोट करते हैं सपा को, लेकिन ऐसा नहीं है कि 100% वोट उसके पास चला जा रहा है, उसमें से भी वो 10-15% वोट ले जा रही है।
हम्म
ऐसे ही दूसरे ओबीसी ओबीसी वर्ग हैं, उनके भी वो वोट ले जा रही है। जैसे राजभर थे, उनके पास राजभर का वोट था, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे लोग उनको वोट कर रहे हैं। एक इंटरेस्टिंग फैक्टर इस इलेक्शन में ये भी रहेगा कि चूंकि बीएसपी का वो देखने को नहीं मिला, ग्राउंड पे वो देखने को नहीं मिला, तो बीएसपी का वोट कितना स्विंग किया है BJP की तरफ, ये जब वोट परसेंट
लेकिन सर कांग्रेस का तो एक्टिव कैंपेन था, प्रियंका तो एक्टिव कैंपेन किया ना वहाँ पे, तो इशू खड़ा करना लेकिन उसको मोबिलाइज करना नहीं हो पाया क्या कांग्रेस के?
देखिए, लास्ट गवर्नमेंट कांग्रेस की यूपी में बनी थी लगभग सैंतीस साल पहले, तो तीन दशक से कांग्रेस वहाँ पे पावर में नहीं है और पार्टी बहुत कमज़ोर हुई है। प्रियंका गांधी ने एक्टिव कैंपेन किया, लेकिन उन कैंपेन को आ, उनके वर्कर्स को बूथ तक ले जाने के लिए जो एक मशीनरी चाहिए होती है पार्टी की, वो कहीं ना कहीं कांग्रेस की मिसिंग है। इसकी वजह से वो कैपिटलाइज नहीं कर पा रहे जो आ, उनका महिलाओं के वाला जो कैंपेन था, बेटी हूँ लड़ सकती हूँ, तो प्रियंका गांधी अकेले लड़ रही थी। उनके बहुत सारे कैंडिडेट जिनको उन्होंने टिकट दिए वो पार्टी छोड़ के चले गए, टिकट मिलने के बावजूद बहुत सारे उनके जो सिटिंग एमएलए थे वो छोड़कर चले गए। तो कहीं ना कहीं ग्राउंड पे जो एक पार्टी स्ट्रक्चर होता है, बूथ लेवल पे जो पार्टी स्ट्रक्चर है वो मिसिंग है कांग्रेस का।
ठीक ଅଛି, ଠିକ ଅଛି, ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଯେମିତି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲୁ ବା ଆନାଲିସିସ୍ କରୁଥିଲୁ, ଆତ୍ମଚିନ୍ତନର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି କି କଂଗ୍ରେସ ପାଇଁ? କାରଣ ଆମେ ଦେଖିଥିଲୁ ପ୍ରିୟଙ୍କା ଗାନ୍ଧୀ ଆକ୍ଟିଭ କ୍ୟାମ୍ପେନ୍ କରିଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଟ୍ୱେଣ୍ଟି ଫୋର୍ ଇଣ୍ଟୁ ସେଭେନ୍ ଏଇ ରାଜନୀତି କରିବା କଥା, ମୌକା ପେ ଚୌକା ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ରାଜନୀତି ଥିଲା ତାକୁ ବୋଧେ ଲୋକମାନେ ଗ୍ରହଣ କରିନାହାନ୍ତି। ଆଉ ଗୋଟେ ଅଖିଳେଶଙ୍କ କଥା କହିବା, ଅଖିଳେଶଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ସେଫ୍ ସିଟ୍ ଥିଲା ଯଦି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା କରଲ କଥା ଅଖିଳେଶ ଯାଦବଙ୍କର, କିନ୍ତୁ ସେଠି ଯେତେବେଳେ ବଘେଲ ଆସିଲେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଚୁନୌତି ବଢ଼ିଗଲା। କାରଣ ଆପଣ ଦେଖିବେ ମୁଲାୟମ ସିଂଙ୍କ ପୁଅ ହେଉଛନ୍ତି ଅଖିଳେଶ, ଆଉ ଗୋଟେ ପଟେ ତାଙ୍କ ଶିଷ୍ୟ କଥା କହିବେ ସେ ହେଉଛନ୍ତି ବଘେଲ। ତ ସେଇଠି ସିଟ୍ରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ କି ଯାଦବ ଫର୍ଟି ପରସେଣ୍ଟ ଭୋଟ ଥିଲା ସେଠି, ବଘେଲଙ୍କ ଖାତାକୁ ଯାଇଛି କି ନାହିଁ ବା ଅଖିଳେଶଙ୍କର କ'ଣ ହେଉଛି, ସେଫର ସିଟ୍ ଥିଲା ଗୋଟେ ସଂଘର୍ଷପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଟ୍ରେ ପରିଣତ ହୋଇଛି। କିଛି ଭିଆଇପି ସିଟ୍ ରହିଛି ତାକୁ ନେଇ ଆଲୋଚନା କରିବା, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯାହା ଟ୍ରେଣ୍ଡ କରୁଛି ଏକ୍ଜିଟ୍ ପୋଲ୍ ଯାହା ଥିଲା ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ପୋଲ୍ ହେବାକୁ ଆସୁଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ପଟେ ପଞ୍ଜାବ କଥା ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ମୁଖ୍ୟ ମୁଦ୍ଦା ସେଠି ଆପ୍ ଆଗକୁ ଆସୁଛି।
गायत्री गायत्री मैं सॉरी मैं आपको रोकूं तो आप वीआईपी सीट्स की बात कर रही थी यूपी की।
ଆଜ୍ଞା
राजा भैया ट्रेल कर रहे हैं कुंडा से, वो छः छः बार से इंडिपेंडेंट लगातार कैंडिडेट जीत उन्होंने दर्ज की है, लेकिन इस समय वो ट्रेल कर रहे हैं।
जी ମୁଁ ଫେରିବି, ଆମ ସହିତ ଆଉ ଦୁଇ ଜଣ ଗେଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଅଛନ୍ତି, ଆଉ ଆମେ ଆଲୋଚନା ଆଗକୁ ବଢ଼ିବା। କ'ଣ କହୁଛି ଟ୍ରେଣ୍ଡଟା, କ'ଣ ସଂକେତ ଦେଉଛି? କାରଣ ଆପଣ ଯେମିତି ବି ଯେମିତି ବି ପ୍ରଥମେ ଯେତେବେଳେ ଆଲୋଚନା ହେଲା ପୁରା ଟ୍ରେଣ୍ଡକୁ ନେଇ ସପା ତରଫରୁ ଅର୍ଥାତ୍ ଅଖିଳେଶ ଚୁନାବର ଚୋରି ହେବା କଥା ଉଠେଇଥିଲେ, ରିଆକ୍ସନ ଦେଇଥିଲେ ତାଙ୍କର, ତାପରେ ହୁଏତ ଇଏ ଗୋଟେ ଭୟର ସଂକେତ ଥିଲା ବା ତାଙ୍କୁ ସଂକେତ ମିଳିଯାଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଦେଖାଯାଉଛି କି କିଭଳି ଭାବେ ଯେଉଁ ଏକ୍ଜିଟ୍ ପୋଲ୍ ଥିଲା ତା ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ପୋଲ୍ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ଆଲୋଚନା କରିବା, ଆମ ସହିତ ଆଉ ଦୁଇ ଜଣ ଗେଷ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଯୋଡ଼ି ହେଉଛନ୍ତି, ଆସନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ସହିତ ମୁଁ ପରିଚୟ କରିଦେବି, ତାପରେ ଆଲୋଚନା ଆଗକୁ ବଢ଼େଇବା। କ'ଣ କହୁଛି ସଂକେତ, ଆର ପ୍ରଭାବ କ'ଣ ରହିବ ଆଗକୁ? ହୁଏତ ଯଦି ସେଠାରେ ଯଦି ଯୋଗୀ ଆଦିତ୍ୟନାଥ ଜିତୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ କଡ଼ା ଟକ୍କର ଥିଲା, ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଥିଲା, ଯଦିଓ ସଂଖ୍ୟା ତ ତାଙ୍କ ଫେଭରରେ ଯାଉଛି, ତାହେଲେ ତାଙ୍କର ଇମେଜ ଆହୁରି ବଢ଼ିବ କି? ବ୍ରାଣ୍ଡ ମୋଦି, ବ୍ରାଣ୍ଡ ଯୋଗୀ ଏ କଥା କୁହାଯାଉଥିଲା, ଆଉ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ଦେଖିବେ କ୍ୟାମ୍ପେନ୍, ଆକ୍ଟିଭ କ୍ୟାମ୍ପେନ୍ ମଧ୍ୟ କରିଥିଲେ ମୋଦି, କିଭଳି ଭାବେ ବାରାଣସୀ ଗଳିରେ ଯାଇଥିଲେ, ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ, ଚା ଦୋକାନ ଏସବୁକୁ ଯାଇଥିଲେ।